सुप्रभात। छात्रों, विगत कक्षा में हम लोग प्रथमा पाठ शब्द परिचय वन पढ़े थे, जिसमें पुल्लिंग शब्द का प्रयोग हुआ था। आज हम लोग शब्द परिचय द्वितीय पाठ में पढ़ेंगे स्त्रीलिंग शब्द का प्रयोग। <clears throat> चित्र है झूले का, एषा का, एषा यह स्त्रीलिंग, यह क्या है? एषा दोला, यह झूला है। दोला कुत्र अस्ति, कुत्र मने कहाँ, दोला यानी झूला कहाँ है? दोला उपवने अस्ति, झूला उपवन में है। उपवन शब्द का सप्तमी विभक्ति एक वचन में उपवने होता है। जैसे बालक शब्द का बालके, पुस्तक शब्द का पुस्तके। शा का, जिस प्रकार पुल्लिंग में दूरी के लिए सह का प्रयोग करते थे, वैसे ही स्त्रीलिंग में दूरी के लिए सा का प्रयोग करते। सा का वह क्या है? सा घटिका वह घड़ी है। घटिका किम सूचयति, घड़ी क्या बताती है? घटिका समयम सूचयति, घड़ी समय को सूचित करती है, समय बताती है। अब यहाँ द्विवचन का प्रयोग आ गया। एते के, ये दोनों कौन हैं? किम एते कोकिले, किम मने क्या, एते क्या ये दोनों कोयल हैं? न एते चटके, नहीं ये दोनों गौरैये हैं। चटके किम कुरुतः, गौरैया क्या कर रहे हैं, क्या करते हैं? चटका शब्द है द्विवचन में चटके, स्त्रीलिंग। एते विहरतः, ये दोनों घूम रहे हैं, कूद रहे हैं। ते के, वे दोनों कौन हैं? ते चालिके स्तः, चालक पुल्लिंग में होता है, चालिके द्विवचन स्त्रीलिंग, वे दोनों चालिका हैं, ड्राइवर हैं। ते किम कुरुतः, वे दोनों क्या कर रही हैं? ते वाहनम चालयतः, वे दोनों वाहन चला रही हैं। एता का, ये सब क्या हैं? एता स्थालिका, स्थाल स्थालिका शब्द है, स्थालिका माने थाली, स्थालिका का बहुवचन स्थालिका, जैसे बालिका का बहुवचन बालिका, ये थालियाँ हैं। किम एता गोलाकारः, क्या यह गोलाकार है, गोल हैं, गोलाकार के हैं? आम हाँ, एता गोलाकारः एव, एव मने ही, हाँ यह गोलाकार ही है। ताह का, ताह वे सब स्त्रीलिंग में दूरी के लिए, वे सब क्या हैं? ताह अजाह, वे सब बकरियां हैं। अजा मने बकरी, अजाह बहुवचन है बकरियाँ, वे सब बकरियाँ हैं। ताह किम कुर्वन्ति, वे सब क्या करती हैं। करोति एक वचन, कुरुतः दो वचन, कुर्वन्ति बहुवचन। ताह बहुवचन में है इसलिए कुर्वन्ति। वे सब क्या कर रही हैं? ताह चरन्ति, वे सब चर रही हैं या वे सब चरती हैं। इस तरह से इसमें स्त्रीलिंग, एक वचन, द्विवचन, नज़दीक और दूर के लिए शब्दों का प्रयोग किया गया है।